आधे कप चावल के आटे से बना सकते हैं आप क्रंची क्रंची पचास चावल के पापड़। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले पानी और चावल के आटे को अच्छी तरीके से घोल लीजिए, फिर आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसमें और पानी डालिए। उसके बाद इसमें डालिए थोड़ा सा जीरा, नमक, चिली फ्लेक्स, बेकिंग सोडा और तेल डाल के इसे अच्छी तरीके से मिलाइए और इसे बीस से पच्चीस मिनट तक के लिए पकने दीजिए। जो क्वांटिटी मैंने इस्तेमाल करी वो मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया, तो आप उसे देखना बिल्कुल मत भूलेगा। फिर उसके बाद इस मिक्सचर को ठंडा करके प्लास्टिक शीट के ऊपर गोल गोल करके पापड़ बना लीजिए और इसे धूप में रखिए करीब छः से सात घंटे के लिए, जब तक ये सूख ना जाए। और फिर जब ये 80 परसेंट सूख जाए तो इनको एक एक करके पलट दीजिए और फिर इसे दो दिन के लिए और धूप में रखिए जब तक एकदम ये पेपर जैसे और सूख ना जाए। फिर इन्हें बस डीप फ्राई करिए और फिर बढ़िया तरीके से इंजॉय करिए। और आप सूखे हुए पापड़ को एयर टाइट कंटेनर में रखिए पाँच से छः महीनों के लिए।